आज हम जिस एक्ट्रेस की बात करेंगे उनकी पहली फिल्म ने उनको स्टार बना दिया था। वहीं उन्होंने एक फिल्म ऐसी की जिससे उनका करियर बर्बाद हो गया। यानी कि ये कहना गलत नहीं होगा कि जहां एक फिल्म उन्हें अर्श पर ले गई, वहीं दूसरी फिल्म फर्श पर ले आई। जी हां, आज हम बात करेंगे Lagaan मूवी से करियर की शुरुआत करने वाली Actress Gracy Singh की। ग्रेसी का जन्म बीस जुलाई उन्नीस सौ अस्सी को दिल्ली में हुआ था। Gracy Singh कॉलेज के दिनों से ही मॉडलिंग और क्लासिकल डांस में रुचि रखती थी। कॉलेज के बाद ग्रेसी अपने सपनों को पूरा करने के लिए मुंबई आ गई और उन्हें कुछ समय बाद अमानत नाम के टीवी सीरियल में काम करने का मौका मिला। उसने अमानत टीवी सीरियल में डेढ़ सौ एपिसोड तक रोल किया और वह अब काफी फेमस हो गई थी। उन दिनों एक बात प्रचलित थी कि टीवी सीरियल में काम करने के बाद फिल्मों में काम नहीं मिलता है, इसलिए ग्रेसी ने फिल्मों में काम करने की इच्छा को दिमाग से निकाल दिया। उसके बाद Gracy Singh के पास कई अच्छे टीवी सीरियल के ऑफर आए और उन्होंने कुछ एपिसोड शूट भी कर दिए थे। इसके बाद ग्रेसी को हम आपके दिल में रहते हैं मूवी में एक छोटा सा रोल मिला, जिसके बाद उनकी फिल्मों में काम करने की तमन्ना फिर जाग उठी। उन्हीं दिनों निर्देशक आशुतोष गोवरीकर फिल्म Lagaan के लिए एक ऐसी हीरोइन की तलाश कर रहे थे जो दिखने विलेज गर्ल जैसी हो और उसे कल्चरल डांस आना चाहिए। Gracy Singh जो कि क्लासिकल डांस में माहिर थी, अपने मैनेजर जोशी के साथ Lagaan के ऑडिशन में गई। आशुतोष गोवरीकर ने ऑडिशन के बाद ग्रेसी को फिल्म के लिए साइन कर लिया। Lagaan रिलीज हुई और ऑस्कर में बेस्ट कैटेगरी में नॉमिनेट हुई। उसके बाद ग्रेसी ने दो हज़ार तीन में गंगाजल और Munna Bhai M B B S में मेन हीरोइन का रोल किया और ये दोनों फिल्में हिट रही। लेकिन उसके बाद ग्रेसी को जितनी भी फिल्में मिली सभी फ्लॉप रही और फ्लॉप मूवी की लिस्ट में सबसे ऊपर नाम आता है कमाल खान की मूवी देशद्रोही का। Gracy Singh ने एक इंटरव्यू में बताया था कि जब उन्होंने देशद्रोही मूवी साइन की थी तब उन्हें यह नहीं बताया गया था कि कमाल खान खुद इस मूवी में हीरो हैं, लेकिन साइन करने के बाद फिल्म छोड़ना बॉलीवुड में गलत माना जाता था, इसीलिए उसे यह मूवी करनी पड़ी। यह उनकी सबसे बड़ी गलती थी क्योंकि इसके बाद उन्हें कोई भी बड़ी फिल्म का ऑफर नहीं मिला। इसके बाद ग्रेसी ने अपने डांस ग्रुप के साथ स्टेज परफॉर्मेंस देनी शुरू कर दी। उसने देश के कई बड़े शहरों में कल्चरल डांस के शो किए। दो हज़ार बारह में एक बार ग्रेसी को माउंट आबू सत्संग जाना हुआ। वह वहां सत्संग प्रमुखों से मिली। उनकी बातों से वह इतनी प्रभावित हुई कि उन्होंने उसी समय सत्संग नाम ले लिया और सन्यासी का जीवन जीने की इच्छा जताई। सत्संग प्रमुखों ने उसे कहा कि आप कला क्षेत्र से जुड़े हो तो कला के साथ ही सत्संग को पूरी दुनिया में फैलाओ। उसके बाद से ग्रेसी के डांस शो में परमात्मा का कोई न कोई मैसेज जरूर होता है। ग्रेसी ने माउंट आबू सत्संग की परंपरा अनुसार अब तक शादी नहीं की है। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।